दोस्तों, ये है मेरा एच टी सी ट्रिमर। आज सुबह जब मैंने इसे अपनी दाढ़ी बनाने के लिए चलाया तो ये चला ही नहीं। पता नहीं इसमें क्या दिक्कत हो गई है। चलिए मैं इन स्क्रू को खोलने की कोशिश करता हूँ इस पेचकस से। वैसे काफ़ी कोशिश करने के बाद भी ये खुल ही नहीं रहे हैं, लेकिन जब मैंने इसे यहाँ से कुछ ऐसे ठीक करने की कोशिश की तो ये चलने लगा। वैसे ये अटक गया था, जो कि अब ठीक हो चुका है। और दोस्तों, अभी ये जीरा इस ओखली से कूटकर पाउडर बनाने का कार्य मैं कर रहा हूँ। वैसे अब ये जीरा थोड़ा-थोड़ा बारीक हो गया है, लेकिन अभी इसे और भी कूटना पड़ेगा। और अभी ये नमकीन परमल मैं खा रहा हूँ। वैसे अभी शाम के लगभग सात बजे का वक्त है। और दोस्तों, अब बस इतना सा ही जीरा और कूटने के लिए बचा है, बाकी का पाउडर बनाकर छान कर रख दिया गया है। और दोस्तों, आज दूसरे दिन सुबह के लगभग साढ़े नौ बजे मैं इस बड़ी चवला फलियों में से चवले छील कर निकाल रहा हूँ। और दोस्तों, इसे छीलते छीलते मुझे एक उगा हुआ चवला मिला। चलिए मैं इसे यहाँ पर इस गमले में लगाकर थोड़ा सा पानी डाल देता हूँ। उम्मीद है कि दो तीन दिन में ये उग जाएगा। और दोस्तों, अब मैं लहसुन छील रहा हूँ, जो कि कभी-कभार मैं छीलता रहता हूँ। और दोस्तों, अभी रात के लगभग नौ बजे का वक्त है और अभी मूसलाधार बारिश हो रही है। वैसे अभी लाइट भी चली गई है। मोबाइल की फ्लैश लाइट बंद करने के बाद का अंधेरा आप देख सकते हो। वैसे जो भी हो, बारिश के आने से वातावरण में काफी ठंडक हो गई है और काफी खुशनुमा माहौल भी हो गया है। वैसे मैं आज पतंजलि स्टोर से ये चीजें लेकर आया हूँ। वैसे ये पतंजलि का घी मैं पहली बार ही लेकर आया हूँ। अच्छा लगा तो मैं आगे से इसका ही उपयोग घर में करूँगा।